Hello guys, welcome back to our YouTube channel. Guys, आज का हमारा टॉपिक है computer skill for HSE officer, यानी ऐसे कौन-कौन से कंप्यूटर स्किल्स हैं जो कि HSE Officer को पता होना चाहिए। जितने भी पर्सनस HSE field में काम कर रहे हैं या फ्यूचर में काम करने वाले हैं, उनको अगर ये स्किल्स पता हैं तो काफ़ी बेनिफिशियल होगा उनके लिए। बहुत सारे ऐसे सॉफ्टवेयर्स हैं जिसके बारे में अगर आपको नॉलेज है तो आपका काम काफ़ी आसान हो जाएगा। अगर हमें ये सब स्किल्स के बारे में पता होगा, हम अच्छे से ऑपरेट कर पाएंगे, तो हमारी ये ग्रोथ के लिए भी काफ़ी अच्छा होगा, क्योंकि हमें एक मौका मिलेगा कुछ और करने का। केवल आप साइट पे रह के हर चीज़ नहीं कर सकते, सब कुछ नहीं सीख सकते। अगर आपको डॉक्यूमेंटेशन सीखना होगा तो आपको ये सॉफ्ट स्किल्स आने चाहिए। करियर ग्रोथ में जितना हार्ड वर्क इंपॉर्टेंस रखता है, उतना ही आपका स्मार्ट वर्क इंपॉर्टेंस रखता है। तो इन दोनों को इक्वली लेके चलना है। तो HSE field में कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं जिसे आपको तैयार करना होता है और ये आप तैयार कर पाएंगे कंप्यूटर में ही, उसे काफ़ी आप इजीली से तैयार कर सकते हैं। जैसे कि आपका जेएसए हो गया, रिस्क असेसमेंट हो गया, इंस्पेक्शन का चेकलिस्ट हो गया, ट्रेनिंग के लिए पीपीटी बनाना हो गया, कोई भी चार्ट हो गया, कोई भी डेटा रिकॉर्ड हो गया, तो ये सारा काम आप कंप्यूटर में ही कर सकते हैं। तो ये देखते हैं अभी कौन-कौन से सॉफ्टवेयर्स हैं जिसका नॉलेज आपको होना चाहिए। आपके लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट और यूज़फुल है वो है आपका माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस। इस सॉफ्टवेयर के बारे में आपको नॉलेज होना चाहिए। इसमें काफ़ी सारे एप्लीकेशंस हैं, कौन-कौन से हैं ये भी देख लेते हैं। सबसे पहला है आपका Ms word यानी माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। इसमें आप जैसे बना सकते हैं, रिस्क असेसमेंट बना सकते हैं, चेकलिस्ट बना सकते हैं। तो ये आप इजीली इसमें बना सकते हैं और रिकॉर्ड रख सकते हैं। नेक्स्ट है आपका Ms excel यानी माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल। इसमें आप चार्ट तैयार कर सकते हैं, जो भी आप सेफ मैन आवर कैलकुलेट करते हैं वो इसमें आपको ऑटोमेटिक कैलकुलेट हो जाएगा। केवल आपको डाटा इसमें एंट्री करना है, आपका ऑटोमेटिक कैलकुलेट होते जाएगा। तो ये आपका है Ms excel. नेक्स्ट है आपका Ms PowerPoint. इसमें आप जो भी ट्रेनिंग के लिए पीपीटी, प्रेजेंटेशन, एनिमेशन जो भी बनाना होगा आप इसमें बना सकते हैं। तो ये तीन एप्लीकेशन है जिसके बारे में आपको नॉलेज होना चाहिए। ये सारे सॉफ्टवेयर आपको कैसे यूज़ करना है, अगर आप ये सीखना चाहते हैं तो यूट्यूब पे काफ़ी सारे ट्यूटोरियल्स मिल जाएंगे जो कि फ्री में अवेलेबल हैं, तो आप वहाँ पे देख सकते हैं। और ये सारे ईजी हैं, जैसे आप अपना स्मार्टफोन यूज़ करते हैं आप इसे भी ऐसे यूज़ कर सकते हैं, समझ सकते हैं।